जय हिंद साथियों, welcome to Paramount Royal Academy. Video में हम बात करेंगे अग्निपथ स्कीम के तहत सेना में वर्ष 2022 में जो भर्तियां होने वाली है उसके बारे में, क्योंकि पिछले कल ही आर्मी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर यहां पर रैली का जो शेड्यूल है वो शेयर कर दिया है ऑफिशियल तरीके से। तो यहाँ पर आप जानेंगे कि आपका जो एआरओ है उसकी भर्ती कब होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे हमारे एआरओ ऐसे भी हैं जिनकी भर्तियों के लिए केवल एक ही महीना यहाँ पर बचता है। और साथ ही साथ आप जानते हैं कि ये बरसात का महीना है और तैयारी में भी आपको काफ़ी दिक्कतें यहाँ पर होने वाली है बारिश की वजह से। तो इसीलिए आप जल्दी से यहाँ पर आपका जो शेड्यूल है एआरओ का उसको देखें और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं आर्मी की लिखित परीक्षा के बारे में, क्योंकि लास्ट वीडियो में भी मैंने कहा था कि जितनी भी हमारी agniveer के तहत भर्तियाँ होगी फर्दर उनमें आर्मी का फिजिकल ही पहले होगा। और लास्ट वीडियो जब मैंने डाला था तो कुछ लोग उसमें कमेंट कर रहे थे कि सर यहाँ पर हमारी रिटन टेस्ट पहले होगी, लेकिन मैंने उनको बिल्कुल मना कर दिया था कि आपका टेस्ट पहले नहीं होगा, फिजिकल ही पहले होगा। तो आप देख सकते हैं अगस्त में आपके यहाँ पर फिजिकल शुरू हो चुके हैं, जुलाई में आपके फॉर्म निकलेंगे तो आपका फिजिकल ही पहले होगा, इसीलिए आप पहले फिजिकल की तैयारी पे ज़्यादा फोकस करें। तो यदि आप आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट www.joinindianarmy.nic पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है कुछ इस तरीके का जो है पेज देखने को मिलेगा, ठीक है। सो गाइस, जैसे ही आप आर्मी के ऑफिशियल पेज पर यहाँ पर पहुँचेंगे तो यहाँ पर स्क्रीन पे आप रोल होता दिख रहे हैं आर्मी का शेड्यूल, ठीक है। यदि आप इसको डिटेल में देखना चाहते हैं तो जो व्यू ऑल आप देख सकते हैं राइट कॉर्नर पर लिखा है उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्क्रीन पे कुछ नोटिफिकेशन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो जो सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है टेंटेटिव agniveer rally schedule, उस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, और इसको आप डाउनलोड कर लें तो इस तरीके का आपको शेड्यूल यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए साथियों, यदि हम यहाँ पर इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पर देखेंगे हेडक्वार्टर जोन जो अंबाला है, यहाँ पर उसके बारे में फर्स्ट ऑफ ऑल बताया गया है अंबाला जोन की भर्ती। तो इसके अंतर्गत जितने भी ए आर ओज आते हैं आप देख सकते हैं। हिसार की अगर हम यहाँ पर बात करें तो 12 से 25 अगस्त तक होने वाली है, ठीक है। हमीरपुर की आप देखें तो कब होने वाली है, 28 अगस्त से होने वाली है भर्ती। आप पालमपुर की हम बात करें तो 10 से 23 सितंबर तक होने वाली है। मंडी की जो भर्ती है 27 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर तक होने वाली है। शिमला की बात करें तो 11 से 20 अक्टूबर तक होने वाली है, ठीक है। अंबाला की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं अक्टूबर में यहाँ से शुरू होता है। चरखी दादरी की बात करें तो 11 से 24 नवंबर तक होने वाली है। रोहतक की बात करें 27 से 10 दिसंबर तक होने वाली है। और यहाँ पर यदि हम बात करें हेडक्वार्टर अंबाला की agniveer वुमेन या जिसको हम कहते हैं मिलिट्री पुलिस की बात करें तो इसके बारे में बाद में इंटीमेट किया जाएगा, ये इसमें कहा जा रहा है। फर्दर इसी तरीके से आप देख सकते हैं बेंगलोर के अंतर्गत जितने भी ए आर ओज आती हैं उनकी भर्ती का शेड्यूल कब कब तक का है, आप देख लें अपना जो भी ए आर ओज आपका बनता है और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी शुरू कर लें, ठीक है। चेन्नई की आप बात करें, ठीक है, आप दानपुर की बात कर लें, यहाँ आप बात कर लें जबलपुर की बात कर लें, जयपुर की बात कर लें, जालंधर की बात कर लें, ठीक है, कोलकाता की बात कर लें, लखनऊ की बात कर लें, या जितने भी आपके एआरओज हैं आप देख सकते हैं क्लियरली, ठीक है। इसका जो शेड्यूल यहाँ पर दिया गया है और ये ऑफिशियल शेड्यूल है। इसके लिए आपको करना क्या है, सीधा ही देख सकते हैं join Indian army dot nic dot in पे जाएँ, वहाँ से आप अपना शेड्यूल डाउनलोड करें और वहाँ से भी आप इसको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि बरसात का मौसम है, ठीक है, तैयारी करने में आपको काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ होंगी। और वैसे तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो पहले से ही तैयारी कर रहे हैं, लेकिन सडनली जिनको अभी तैयारी करना है उनको काफ़ी मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी। और आप ये मान के चलें कि केवल आपके पास एक महीना यहाँ पर बचता है जिनकी जो भर्तियाँ अगस्त में शुरू होने वाली है, तो उसी हिसाब से आप अपना प्रेपरेशन शुरू कर दें। फर्दर जो यहाँ पर बात करते हैं फॉर्म्स के बारे में, तो जुलाई महीने में जो है agniveer जो स्कीम है इसके तहत जितनी भी भर्तियाँ होने वाली है इसके फॉर्म भी यहाँ पर निकल कर सामने आ जाएंगे, तो फॉर्म भी आपको फिलअप करना है, ठीक है। तो जितना भी अपडेट्स फर्दर रहेंगे वो भी आपको समय समय पर मिलते रहें, ठीक है। साथ ही साथ यदि फर्स्ट टाइम आप चैनल पर विजिट कर रहे थे तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जो अपडेट हैं वो भी आपको मिलते रहें। चलिए फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।